हेलो फ्रेंड्स, ये गाड़ी है मारुति Wagon R के सीरीज इंजन और फैक्ट्री फिटेड एलपीजी के साथ। आज की वीडियो बहुत स्पेशल होगी क्योंकि आज की वीडियो में छोटी-छोटी मगर मोटी बातें जो जल्दी कोई बताता नहीं और उसकी वजह से लोग फंस जाते हैं, अटक जाते हैं या फिर कई बार बहुत ज़्यादा पैसे लगाने पड़ जाते हैं। कहते हैं साहब ये पूरा सामान खराब हो गया, अब चेंज करना पड़ेगा। प्रॉब्लम होती है छोटी सी, वो होती है हमारे आरपीएम के फ्लक्चुएशन की, जिसके लिए हम क्लीन करेंगे इस गाड़ी की थ्रोटल बॉडी और Throttle Body Cleaning के टाइम आने वाली प्रॉब्लम्स और उनके जो भी होंगे सारे सोल्यूशन। Throttle बॉडी खोलनी है क्लीन करने के लिए और साथ में इसका TP sensor, idle control valve, total चीज़ें मैं यहाँ से निकालूंगा। तो उसको निकालने के लिए देखिए थोड़ी बहुत फिटिंग है, ये मैंने हटाई यहाँ से। और इसके बाद ये आ गई आपकी थ्रोटल बॉडी। Throttle बॉडी हटाने के लिए देखिए पहले हमको कूलेंट की लाइन भी हटानी पड़ती है और कूलेंट की लाइन यहाँ कूल करने के लिए नहीं, यहाँ पे हॉट करने के लिए होती है। वो आगे कभी मैं बताऊंगा।
और साथ में जो पाइपलाइन थी जो कूलेंट फ्लो करता है वो हटा के मैंने दोनों लाइन को आगे से बोल्ट से प्लग कर दिया ताकि इतने देर तक कूलेंट गिरता ना रहे। अब सिंपल ये 12 एम एम के जो दो बोल्ट लगे ये बोल्ट हमें खोलने। सॉकेट लिया है मैंने 12 एम एम का, लूज कर लिया। अब सेम इसी तरह एक पीछे लगा हुआ है। अब जब ये दोनों को खोल दूंगा तो ये प्लेट यहाँ से इसकी बाहर आ जाएगी और ये फ्री हो जाएगा। अभी ये थ्रोटल मैंने निकाल दिया है पूरा बाहर और इसकी कंडीशन ये देख रहे हैं आप, एक कार्बन की लेयर इस तरह से बनी है। दिखाता हूँ मैं, ये देखिए, ये देख रहे हैं कार्बन तो डिपॉजिट बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक चीज़ जो मैंने आपको दिखाई ये, ये है इसका TP सेंसर। ये थ्रोटल की पोजीशन बताता है और ये डैमेज है। साथ में यहाँ पे जो लगा हुआ है ये है आइडल कंट्रोल वॉल्व, ये आइडल को कंट्रोल करता है।
ये अब हटाएंगे हम TP सेंसर, और TP सेंसर का काम होता है सिर्फ थ्रोटल की पोजीशन ईसीयू को बता देना ताकि वो फ्यूल बराबर दे पाए कि इतना अभी गाड़ी को पावर चाहिए, इतना एक्सेलरेट किया हुआ है। तो और जब इसको हम खोल लेते हैं तो इसको हमें अलाइन करना पड़ता है दोबारा, उसके लिए स्कैनर की ज़रूरत पड़ती है। तो आज जो मैं बताऊंगा तरीका आपको बिना स्कैनर के भी बताऊंगा। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये तो, अ, घूमने के स्लॉट्स बने हुए हैं, ये स्लॉट्स होते हैं इसको अलाइन करने के। और थ्रोटल को खोलने के बाद काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये। कई बार लोग इसकी वजह से कह देते हैं साहब पूरी थ्रोटल बॉडी ले आओ।
एक ये छोटा सा पॉट ले लिया है स्टील का, इसमें क्लीन करूंगा। थोड़ा सा पेट्रोल लिया है मैंने और पेट्रोल के साथ साथ मेरे पास है ये एडल्यूब का Throttle Body Cleaner, साथ में एक ब्रश भी है। अब जो मेन क्लीनिंग की चीज़ है वो है हमारी ये, ये है आइडल कंट्रोल वॉल्व, इसको हमें खोलना होगा।
और जब आइडल पोजीशन में गाड़ी खड़ी होती है तो आप देखेंगे कि गाड़ी के आरपीएम कभी-कभी फ्लक्चुएट हो रहे होते हैं, वो फ्लक्चुएशन इसकी वजह से हो सकते हैं, तो इसको क्लीन करना बहुत ज़रूरी होता है।
ये पैकिंग है, ये पहले हम हटा के रख लेंगे क्योंकि पेट्रोल या फिर थ्रोटल क्लीनर इस पर लगेगा तो हो सकता है कि इसका साइज़ बढ़ जाए, तो साइज़ बढ़ने के टाइम फिटिंग में प्रॉब्लम आएगी, तो इसको हम अलग ही रख लेंगे। अब हमारा है ये कंट्रोल वॉल्व, ये आ गया।
चल, ये देख रहे हैं अंदर जो कार्बन का डिपॉजिट दिख रहा है ना, यही हमें करना है क्लीन। ये डिपॉजिट दिख रहा है आपको, और ये जो मोटर है एक बार मैं दिखाता हूँ, ये जो वॉल दिख रहा है आपको, ये घूमता है, ये घूमता है, इसको ओपन और क्लोज करता है। तो जब तक ये फ्री नहीं होगा तब तक ये सही से काम नहीं करेगा।
क्लीन करने के लिए ज़रूरत पड़ती है तो ये दो बोल्ट खोल के हमको ये मोटर भी बाहर निकाल लेनी चाहिए। इसको भी क्लीन कर सकते हैं खोल के, बाद में इसको अलाइन कर लेंगे। अलाइन करने का प्रोसेस मैं बताऊंगा, लेकिन पहले क्या करना होता है, जितने भी रबड़ रिंग्स हैं ये रिंग्स आपको रख देनी है फ्रिज में। उसका भी लॉजिक बताऊंगा कि फ्रिज में क्यों रखनी है। अभी ये देख रहे हैं इसके अंदर ये रस्टिंग आई है, ये रस्टिंग आई है यहाँ पे कूलेंट की लाइन में। इसको भी प्रॉपर क्लीन करेंगे और जो कार्बन था उसको भी पूरा निकालेंगे। पेट्रोल पहले यहाँ पे मैं ले रहा हूँ और ब्रश के साथ इसको मैं पूरा अच्छे से क्लीन करूंगा। ब्रश का भी यूज कर सकते हैं या फिर स्क्रबर का भी यूज कर सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे उसको यूज करने का पर्पज यही है कि क्लीनिंग बिल्कुल अच्छे से होनी चाहिए, कार्बन जो अंदर जितना जमा हुआ है वो निकल जाना चाहिए। ये जरूर याद रहे कि जो रबड़ के ओ रिंग्स थे, गैस्केट थे, वो क्लीन करते समय ना रहे, उसको आपको उठा के फ्रिज में रख देना है ताकि उनका साइज इंक्रीज ना हो और उसकी फिटिंग बिल्कुल परफेक्ट आए। ब्रश को अंदर तक डाल के बिल्कुल डीप क्लीनिंग करनी होती है। यहाँ पे रगड़ के स्क्रबर का यूज करना हो तो वो भी कर सकते हैं।
अभी हमने थ्रोटल बॉडी को पूरा क्लीन कर लिया, कार्बन बहुत ज़्यादा निकला है, पूरा कचरा, और साथ में ये आइडल कंट्रोल वॉल, इसको भी मैंने क्लीन कर दिया है। अब हमको करना है simple fit clean.
Rubber gasket लगाने से पहले पहले सही से चेक कर लीजिए, कहीं से कटा नहीं होना चाहिए, इसकी फिटिंग बिल्कुल प्रॉपर होनी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। अगर इसकी फिटिंग में कोई प्रॉब्लम होगी तो समझ लीजिए कूलेंट फ्लो करके अंदर आ जाएगा, एयर में मिक्स हो जाएगा, यानी कि इंजन में जाने लगेगा, तो ये प्रॉब्लम होगी। तो आपको क्या करना है, बिल्कुल अलाइन करके ऊपर से रखना है, इसको हिलाना नहीं है। जीरो जीरो मैच हुआ। अब इसको जब टाइट करेंगे तो क्रॉस में टाइट करेंगे, जैसे सामने का बोल्ट, इधर का और फिर उस तरफ का, और पूरा फुल टाइट नहीं किया, सिर्फ अलाइन किया, हल्का हल्का प्रेशर दिया, फिर इसको दिया, इसके बाद फिर अब सामने के दो बोल्ट लगाएंगे और लगाने के बाद जब मैच करेंगे तो धीरे धीरे करके चारों को टाइट करेंगे ताकि ये जो प्रेशर है बिल्कुल सीधे नीचे की तरफ आए और गैस्केट कभी भी आड़ी टेढ़ी अंदर ना हो जाए, कहीं कटने के चांस ना हो। Screw driver मैनुअल मोड पे सेलेक्ट कर लूंगा क्योंकि अब मुझे अपने हिसाब से इसको टाइट करना है, और ये ऑटो मोड पे होता तो कुछ भी ऊपर नीचे हो सकता था। अब मैं इसको आमने सामने के बोल्ट मिलाता जाऊंगा, फिर इस तरफ के मिलाऊंगा, मतलब एक प्रॉपर टॉर्क देके चारों को एक साथ नीचे बैठना चाहिए। ये हो गया अभी बिल्कुल परफेक्ट।
तो अभी ये थ्रोटल क्लीन हो गई है। अभी टाइम है हमको ये TP sensor को इंस्टॉल करने का, और ये TP sensor को हमने रिपेयर किया है। रिपेयर करने की वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दी है, चाहे तो वहां जाके देख सकते हैं कैसे इस सेंसर को हमने रिपेयर किया था। TP sensor, इसका जो कनेक्टर है वो रहेगा हमारा ऊपर की तरफ, राइट। ये पिन देख रहे हैं, इसको इसमें फिट होना है ये। अब इसको करना है हमको अलाइन। अलाइन करने का एक सिंपल आपको बता देता हूँ। ये आप होल देख रहे हैं ना, ये होल कटे रहते हैं, इसको अलाइन करने के लिए एक प्रॉपर जगह पे जाके ये अलाइन हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, अभी ध्यान से देखेंगे तो TP sensor के ऊपर आपके स्क्रू के मार्क बने हुए हैं। ये बने हुए ना स्क्रू के मार्क, ये देखिए, बिल्कुल इसको जीरो जीरो पे आप मैच कर लीजिए, आपका बिल्कुल TP sensor वहीं पे अलाइन हो जाएगा जहां पे ये था। और अगर ये नहीं भी होता है तो फिर हमको स्कैनर के थ्रू हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं। आपने ये स्क्रू लगाया, सॉरी टाइट नहीं कर रहा हूँ अभी, ये दिखाता हूँ। ये देखिए मूवमेंट है, इसको मैं अलाइन करूँगा बिल्कुल जहाँ पे मार्क बने हुए हैं स्क्रू के, ये ऐसे दिख जाएगा आपको। ये यहाँ पे, यहाँ था स्क्रू का मार्क, ये भी मैच कर गया, ये भी मैच कर गया। इसको हम कर देंगे यहाँ पे टाइट। अब इसका अलाइनमेंट बिल्कुल वही है जहाँ से हमने खोला था। TP sensor लग गया है, थोड़ा सा इसको टाइट और कर लेते हैं। अभी हमको फिट करनी है throttle body. Throttle body fit करने से पहले ये गैस्केट जो कि हमने पहले निकाल लिया था, इसको फिट कर देंगे यहाँ पे कुछ इस तरह से। साइज देख रहे हैं बिल्कुल एक्यूरेट है। और अगर ये हमने यहाँ लगा रह दे दिया होता और फिर थ्रोटल क्लीनर का यूज़ करते तो इसका साइज बढ़ जाता है, उस टाइम पे हमें इसको चेंज करना पड़ता है। लेकिन अभी हमें चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपल ये इसका पोर्शन था ऐसे।
पहले एक बोल्ट यहाँ पे माउंट कर लूंगा क्योंकि बाकी के जो तीन बोल्ट हैं वो इस प्लेट के साथ हैं। तो ये वाला बोल्ट मैं पहले लगा लेता हूँ और सारे बोल्ट को आपको टाइट नहीं करना है, ये पहले भी मैंने आपको बताया था, इस बार भी बता रहा हूँ। बोल्ट धीरे धीरे टाइट कर रहे हैं, अभी हमको सिर्फ मैच करके लेने हैं। देखिए मैंने सिर्फ मैच करके लिए और मैच करने के बाद अब जब मैं ये प्लेट वगैरह लगाऊंगा तो प्लेट के बाद जो चारों बोल्ट होंगे उनको फिर क्रिस क्रॉस मैनर में टाइट करूंगा। क्रिस क्रॉस मैनर में टाइट करने का मतलब क्या है कि वहां पे जो है पैकिंग, जो रबर का गैस्केट है वो बिल्कुल बराबर प्रेशर से एक साथ बैठे। इस तरह से आप खोलते हैं और फिट करते हैं तो आपकी ये गैस्केट, ओरिंग, ये सारी चीज़ें इतनी जल्दी खराब नहीं होती। और ये खराब होना मतलब फिर एक, एक नई कहानी शुरू हो जाती है इंजन के लिए।
वायरिंग के जितने भी ये लग्स थे ये सारे मैंने अनलॉक करके निकाले थे। ये अनलॉक किए हैं, तोड़े नहीं हैं। ये आ गया आपका पर्ज वॉल कनेक्ट। अब ये कूलेंट की लाइन मैंने प्लग कर रखी थी एक बोल्ट से, इसको हटाऊंगा और कूलेंट की लाइन अब कर दूंगा कनेक्ट। अब सिंपल ये क्लैंप जो है ये मैं लगा लूँगा। अब ये थ्रोटल वायर जो पहले हमने हटाई थी, फिक्स कैसे करना है, पीछे किया, यहाँ आया, ये ये आ गया फिक्स।
एक्सीलेटर वायर अगर लूज करनी हो तो यहाँ से लूज की जा सकती है, टाइट करनी तो वो भी यहाँ से की जा सकती है। थ्रोटल बॉडी कंप्लीटली हमने क्लीन कर ली। यहाँ पे बिल्कुल चांसेस थे कि थ्रोटल बॉडी को चेंज कर दिया जाता, लेकिन हमने थ्रोटल बॉडी को चेंज नहीं किया। TP sensor भी वही रिपेयर करके लगा दिया। और कई बार थ्रोटल को क्लीन करने के बाद परफेक्ट ट्यूनिंग ना होने की वजह से गाड़ी कभी बंद हो रही होती है या फिर एक्स्ट्रा आरपीएम ले रही होती है। तो उन सारी चीज़ों को कैसे ट्यून किया जाता है वो दिखाऊंगा इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करके जाएं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Thanks for watching.